हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग? Myself Amit Mahajan and welcome you all on this incredible platform of Physics Wallah. तो कैसे हैं यार आप सब लोग? होप सो आप सब लोग अच्छे होंगे और आपकी तैयारी भी अच्छी चल रही होगी। आज यार हम आपके साथ डिस्कस करने के लिए आए हैं cheat sheet series में, that is chemical equilibrium. Equilibrium आपको पता है एनसीईआरटी में एक ही जगह पे दे रखा है, बट हम cheat sheet series में दो अलग-अलग पार्ट्स में उसको डिस्कस कर रहे हैं, chemical equilibrium and ionic equilibrium. One of those chapters जिसमें से हर ऑलमोस्ट 70 टू 80% जो है हर एक शिफ्ट में से क्वेश्चन आ ही रहा है chemical equilibrium में से। छोटा चैप्टर है, कम टाइम लगा के आप कर सकते हैं और टॉपिक्स भी इसके काफी इजी हैं। एक तो होता है छोटा चैप्टर है बट काफी, अ, टीडियस से टॉपिक्स होते हैं, ऐसा है नहीं। बट आइए सबसे पहले चेक करते हैं कि JEE Main 2023 में जो सिलेबस था और जो JEE Main 2024 में जो सिलेबस है, क्या सिलेबस में कोई चेंज है कि नहीं chemical equilibrium में? The answer is no. Chemical equilibrium का सिलेबस जो कि JEE Main 2023 में था वही JEE Main 2024 में भी है। घबराइएगा मत यहां पर इस टॉपिक को देख के, जिसका नाम है हेनरीज लॉ। हेनरीज लॉ जो है वो JEE Main के सिलेबस में chemical equilibrium में ही लिखा जाता है, बट हाँ पढ़ाता हर कोई, हर कोई टीचर इसको सॉल्यूशन में ही है और एनसीईआरटी चैप्टर में भी वो सॉल्यूशन में भी, सॉल्यूशन में ही है, ठीक है। आ, टॉपिक्स तो बहुत सारे हैं यार, बट काम के I would say के तीन चार ही टॉपिक हैं। एक है रिलेशन जो है केपी और केसी का, एक delta G naught, delta G और डेल्टा जी नॉट का रिलेशन equilibrium कांस्टेंट के साथ ही, ठीक है, एंड, uh, Le Chatelier's principle, and <clears throat> एक है इफेक्ट ऑन equilibrium कांस्टेंट, अगर रिएक्शन को रिवर्स कर दिया जाए, स्टोशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट को डबल कर दिया जाए, ट्रिपल कर दिया जाए, तो इफेक्ट ऑन equilibrium कांस्टेंट क्या होगा। यही तीन चार टॉपिक जो है वो इंपॉर्टेंट है। अगले पेज पे हमने वो लिस्ट भी आपके सामने लिखी हुई है, ठीक है, कि सारा सिलेबस नहीं लिखा है ऑब्वियसली हमने, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है, वो ये है। एक तो equilibrium constant and its application बता देता हूं, जो मैंने अभी अभी लास्ट लाइन बोली उसी को रिपीट कर रहा हूं कि अगर किसी केमिकल रिएक्शन को रिवर्स कर दिया जाए या किसी रिएक्शन के स्टोशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट डबल कर दिया जाए या ट्रिपल कर दिया जाए या हाफ कर दिया जाए या किसी केमिकल रिएक्शन को एन स्टेप्स में, आ, तोड़ दिया जाए, तो बताइए equilibrium कांस्टेंट पे क्या फर्क पड़ेगा। भाई रिवर्स कर दोगे तो equilibrium कांस्टेंट रेसिप्रोकल हो जाएगा, स्टोशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट को डबल कर दोगे equilibrium कांस्टेंट स्क्वायर हो जाएगा, ट्रिपल कर दोगे क्यूब हो जाएगा। स्टोशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट हाफ कर दोगे तो equilibrium कांस्टेंट की पावर में हाफ आ जाएगा, यानी कि जो स्टोशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट को करोगे वही केसी की पावर में चला जाएगा। डबल कर दिया स्टोशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट को तो केसी का स्क्वायर, ट्रिपल कर दिया तो केसी का क्यूब, हाफ कर दिया तो केसी की पावर हाफ हो जाएगा, ठीक है। और अगर आपने किसी केमिकल रिएक्शन को एन स्टेप्स में कन्वर्ट कर दिया तो टोटल इक्विलिब्रियम कांस्टेंट हमेशा जितने भी स्टेप्स में आपने कन्वर्ट किया उसके मल्टीप्लाई करेंगे सारे स्टेप्स को और पहले वाला इक्विलिब्रियम कांस्टेंट आ जाएगा। छोटा सा टॉपिक है, बिल्कुल सीखने में 10 से 15 मिनट लग सकते हैं, सिर्फ 10 से 15 मिनट। रिवाइज मैंने वैसे वर्बली आपको बता ही दिया है, ठीक है। आई वुडंट से कि हर एक शिफ्ट में इसमें से क्वेश्चन पूछा जा रहा है, बट जिस भी शिफ्ट में इसमें से क्वेश्चन पूछा जाता है बच्चे 100% ही मैं कहूँगा कि बच्चे पढ़ के गए होंगे, तो ऑलमोस्ट 100% बच्चे ही इस क्वेश्चन को करेक्ट करके आते हैं, ठीक है। Next is relation between equilibrium constant and Gibbs free energy. Delta G और डेल्टा जी नॉट का रिलेशन क्या है? Delta G is equal to delta G naught plus 2.303 R T log Q. अगर रिएक्शन कहां पे होगी इक्विलिब्रियम पे, डेल्टा जी जीरो हो जाएगा, क्यू की जगह के आ जाएगा, तो delta G naught is equal to minus two point three zero three R T log K. तो delta G naught is equal to minus two point three zero three R T log K. Next is Le Chatelier's principle, ठीक है। ये तीन इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं। आई कैन श्योर यू, अगर आपकी तैयारी अभी थोड़ी सी कम भी चल रही है, अगर इन तीन टॉपिक्स को भी कर लेते हैं, ठीक है, and if the luck is in और योर साइड, ठीक है, क्वेश्चन इसमें से आ गया। इस पूरी तैयारी को करने के लिए मुश्किल से मुश्किल, ज्यादा टाइम बता रहा हूं, इससे कम टाइम लगेगा अगर आप करेंगे तो, मुश्किल से मुश्किल दो घंटे लग सकते हैं, ठीक है, मुश्किल से मुश्किल दो घंटे लग सकते हैं। दो घंटे के अंदर आप एक क्वेश्चन की तैयारी कर सकते हैं। कभी-कभी एक एक महीना लगाते हैं हम, है ना, एक चार नंबर के लिए, ठीक है। बट हाँ, if the luck is on और your, your side और इन तीन <clears throat> टॉपिक्स में से क्वेश्चन आ गया तो आप करेक्ट करेंगे करेंगे। लेस इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं equilibrium in physical process, hardly ही इसमें से क्वेश्चन पूछा जाता है। आइए, बाई फैब्रिकेशन क्या है, सबसे ज्यादा क्वेश्चन कहां से पूछे जाते हैं, equilibrium in constant and its application से 54% of the time question has been asked. Le Chatelier's principle में से 21% है, relation between equilibrium constant and Gibbs free energy से 17% है, और इक्विलिब्रियम इन फिजिकल प्रोसेस से that is 8% of the time question पूछा गया है। यही तीन के ऊपर फोकस करेंगे तो आप देख रहे हैं approximately 90% of the question has been asked from the last 3 years, इन्हीं टॉपिक्स में से पूछे गए हैं। अगर इस चैप्टर में से क्वेश्चन आया है तो।
कुछ क्वेश्चंस देखते हैं, और क्वेश्चंस है भी ऐसे बहुत ज्यादा टफ नहीं है इसका भी न्यूमेरिकल। मैंने जैसे बताया था केमिकल काइनेटिक्स ऐसा चैप्टर है जिसमें आप थिंक विदाउट इंक से क्वेश्चन निकाल सकते हो, ठीक है। Chemical equilibrium भी ऐसा चैप्टर है जिसमें बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन होंगे जो आप बिना पेन उठाए न्यूमेरिकल भी सॉल्व कर सकते हैं। अच्छा, एक और बात मेरे को यहां पर बतानी थी, वो याद आ गया कि अगर आपको कभी chemical equilibrium का न्यूमेरिकल फंस जाए और आपको लगे यार ये तो सॉल्व ही नहीं हो रहा, ये तो सॉल्व ही नहीं हो रहा मुझसे, मैं आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट बता देता हूं, ठीक है, वही पॉइंट अप्लाई करिएगा, उसी से आंसर आ जाएगा। That is, चाहे केपी हो या केसी हो, ये दोनों टेम्परेचर चेंज किए बिना, टेम्परेचर चेंज किए बिना ये चेंज नहीं होते हैं, नहीं होते हैं, नहीं होते हैं। नाइदर केपी नॉर केसी ये टेम्परेचर चेंज किए बिना चेंज नहीं होते हैं, ठीक है। तो इस बात का ख्याल रखेंगे। तो न्यूमेरिकल में अगर जहां पर भी आप फंसे होंगे यही लाइन आपकी हेल्प करेगी। क्वेश्चन दे रखा है equilibrium कांस्टेंट और उसकी एप्लीकेशन पे क्या दे रखा है, 4.5 मोल ईच, ईच मतलब अच्छा ठीक है, 4.5 मोल लिए हैं आपने हाइड्रोजन और आयोडीन के एक हीटेड वेसल में, heated in a sealed vessel, और वॉल्यूम दे रखी है उस वेसल की 10 लीटर। अच्छा, equilibrium पर पाया गया 3 मोल्स एच आई के बने हैं, equilibrium कांस्टेंट पूछा हुआ है, ये शुरू में 4.5 है, ये 4.5 है, ये 0 है। Equilibrium पर ये 4.5 माइनस एक्स हो गया, 4.5 माइनस एक्स हो गया, ये 2x हो गया। इस 2x की वैल्यू 3 दे रखी है, ठीक है, तो ये कितना हो गया, 2x की वैल्यू अगर 3 है तो x कितना हो गया 1.5, 4.5 माइनस 1.5 3, 4.5 माइनस 1.5 3, ये भी 3 है। आपको equilibrium कांस्टेंट पूछा हुआ है, इसकी कॉन्सेंट्रेशन हो जाएगी 3 बाई टेन, 3 बाई टेन, 3 बाई टेन। तो केसी क्या आ गया, ऊपर 3 बाई टेन का होल स्क्वायर, नीचे भी 3 बाई टेन की पावर 1, 3 बाई टेन की पावर 1, ऊपर भी 3 बाई टेन का होल स्क्वायर हो गया, नीचे भी 3 बाई टेन का होल स्क्वायर हो गया, दोनों कैंसिल आउट हो जाएंगे, केसी का आंसर क्या आ जाएगा, that is 1 आ जाएगा, ठीक है। तो आप देख रहे हैं क्वेश्चन थिंक विदाउट इंक से ही हमने कर लिया है, ठीक है। तो आप अगर इस थिंकिंग को डेवलप करें, क्वेश्चन आया भी इसी साल है, ऐसा नहीं है कोई पुराना क्वेश्चन 1998 का क्वेश्चन उठा लिया और उसको सॉल्व करके दिखा रहे हैं और कह रहे हैं देखिए जी ऐसा भी क्वेश्चन सॉल्व हो सकता है, ऐसा नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, आ, ये किसके बारे में है, equilibrium कांस्टेंट और गिब्स फ्री एनर्जी में। कंसिडर द फॉलोइंग रिएक्शंस, नीचे रिएक्शंस दी गई है जिसमें टेम्परेचर है 27 डिग्री सेल्सियस और प्रेशर 1 एटीएम। ओके, इस रिएक्शन का रेट कांस्टेंट फॉरवर्ड रिएक्शन का दे रखा है, बैकवर्ड रिएक्शन का दे रखा है। बैकवर्ड को इन्होंने के आर लिखा हुआ है, रिवर्स रिएक्शन बात एक ही है, फॉरवर्ड और बैकवर्ड का दे रखा है, ठीक है। Standard Gibbs free energy change बताना है, डेल्टा जी नॉट 27 डिग्री सेल्सियस पे माइनस किलो जूल पर मोल में कितना होगा। अच्छा, आर दे रखा है और नेचुरल लॉग ऑफ 10 दे रखा है। ओके, सबसे पहले equilibrium कांस्टेंट निकालते हैं, that is rate constant of forward reaction upon rate constant of backward reaction, this divided by this 10 आ गया। Equilibrium कांस्टेंट कितना आ गया, 10 आ गया।
डेल्टा जी नॉट पूछा हुआ है, डेल्टा जी नॉट होता किसके बराबर है? Minus R T natural log of K, minus R T natural log of K, ठीक है। नेचुरल लॉग ऑफ के, के कितना था? 10, नेचुरल लॉग ऑफ 10 कितना आ गया? 2.3, तो बस हो गया। माइनस आर टी और 2.3, 2.3 को 8.3 से मल्टीप्लाई करिए और 300 से, 300 इंटू 8.3 इंटू 2.3, लो भाई आंसर आ गया। ये तो कैंसिल आउट हो गए। 83 को 3 से मल्टीप्लाई करना, करना जरा, अ, 249, 250 मान लो, ठीक है। 250 को 23 से मल्टीप्लाई करना, करना 250 को 23 से मल्टीप्लाई, 250 को 23 से, 250 को अगर 20 से करता तो 5000 आता, 750 के आस पास होना चाहिए। सही किया, सही किया क्या? पहले किया था 83 को 3 से 249 आया था, सही है। 250 मान लिया था जैसे हमने, फिर 23 से उसे मल्टीप्लाई किया है, 23 से करूंगा तो 20 से करते हैं तो 5000 आता है, 5000 और 750, 5750, 5750 जूल में आया, हमें निकालना है किलो जूल में, 1000 से डिवाइड कर दो, 5.75, 5.75 का नियरेस्ट इंटीजर क्या होता है? दैट इज 6, है ना। बिल्कुल सही किया जी, है ना। तो ये क्वेश्चन भी हमने थिंक विदाउट इंक से ही कर लिया है ना, थिंक विदाउट इंक से कर लिया। तो मैं कह रहा हूं उस बात का प्रूफ भी दे रहा हूं, क्वेश्चन आपके सामने कर भी रहा हूं, है ना। ये भी क्वेश्चन लास्ट ईयर ही आया है। तो क्वेश्चंस अगर आप सीखेंगे अप्रोच करने की तो काफी इजी भी है। एक दो क्वेश्चन आपके लिए भी हम देके जा रहे हैं, ठीक है। सेम क्वेश्चन है, फंसोगे तो एक ही लाइन हेल्प करेगी chemical equilibrium में कि equilibrium कांस्टेंट तब तक चेंज नहीं होगा, चाहे केपी हो या केसी हो, जब तक कि उसका टेम्परेचर चेंज नहीं होगा। And same goes for this reaction. आप इनका आंसर अब आप हमें बताएंगे, है ना। और एक और क्वेश्चन है दैट इज ली शाटलियर प्रिंसिपल पे, ठीक है। और ली शाटलियर प्रिंसिपल भी अगर आप चाहें तो आप 5 मिनट के अंदर रिवाइज कर सकते हैं। क्या कॉन्सेंट्रेशन अगर रिएक्टेंट की इंक्रीज करोगे तो फॉरवर्ड, है ना, फॉरवर्ड की तरफ शिफ्ट होगा, <clears throat> डिक्रीज करोगे तो बैकवर्ड, प्रोडक्ट में उल्टा कर देना इसका। और टेम्परेचर अगर इंक्रीज करोगे एक्सो में, एक्सो में तो बैकवर्ड जाएगा, एंडो में फॉरवर्ड जाएगा, ठीक है। प्रेशर इंक्रीज करोगे तो equilibrium उधर शिफ्ट होगा जहां पर के lesser number of gaseous moles होंगे। और कैटलिस्ट का आपको पता ही है कि equilibrium कांस्टेंट पे कोई फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है। Equilibrium बस जल्दी आ जाता है अगर वो पॉजिटिव कैटलिस्ट है तो। उन्हीं सिर्फ चीजों को यूज करके आप बता सकते हैं कि अगर मुझे SO3 ज्यादा चाहिए तो मुझे इनमें से क्या-क्या चीजें करनी चाहिए, ठीक है। इसका आंसर आप हमें कमेंट में भी बताइएगा, ठीक है। एंड, uh, मिलते हैं जी आप सबसे नेक्स्ट cheat sheet series में, ठीक है। तब तक के लिए रिवाइज करते रहिए, नेगेटिविटी से दूर रहिए। There are still some days are left, ठीक है। वो समय जिसका आपको बेसब्री से इंतजार चाहे है या नहीं है, वो आएगा ही आएगा। JEE Main का एग्जाम होगा ही होगा, ठीक है। अब जो समय बचा हुआ है वो आपने सोचते हुए बिताना है या काम करते हुए बिताना है, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। तो कम सोचिए, ज्यादा करने पे जोर लगाइए, ठीक है। मिलते हैं आप सबसे नेक्स्ट क्लास में। Thanks for giving us your time. Thank you बच्चों।